कम ब्याज दर और घर बैठे एक एक लाग का करजा दिलाने का लालज दे कर इलाकी के महिलाओं को चपत लगाने का मामला सामने आया है ठाना सिटी रूप नगर में खटी हुई महिलाओं ने रोश जताते हुए कहा क्यूने कमपनी के कारिंदों ने घर बैटे ही 24 घंटे में करजा दिलाने के सपने दिखाए और फिर खुद रात और रात दफ्तर बन करके रफू चक्कर हो गए जो अपने नाल लेकी आना है उत परे कमपणी दीचा आज नाल लेके आने नाल अपने शिकारा ने तर लेकर लेकर लेकराना वो सारते सारवी लेडी जो पैसा कट्षा करें अचेए जोबी उन्दे फ्टे चरुद यह जोड़े पेंटे रर नदर ने तो ड़ेश दोलाई प्रूम्प्राइब जाना नहीं कोड़े देखे दखाए पिसी दा कोई पैसा ने आया तरुस्की ने पूर्ण भी बांदा रहे हैं इसनल कोई गालबार प्रासी सुपह एक आए और आसी आए तरह सारी कंपड़ी बांदा यह केस की है सब के साथ मेंबरों के साथ करते रहे हैं थी पिछले हपते ही आये हमारे थे परसों आए हमने वह फॉर्म ले आए थे हमारे पेमेट जमा करा दी तो ऑल अखर भी है सर जमा हुआ है हमारा सबकार दो ऑल अखर भी हैं दो चौबी हंटे केंदर पेमेंट आजएगी पर बैट अब इक पेमेट कोई आई नहीं और वो कल से फ्रार है, वो गए वे, अब हमने दर्पास S.H. को दिया, वो कहरे भी अब हम आपके लिए कारवाई करेंगे। कमपणी के कारिंदों ने महिलाओ को 16-16 वेक्तियों का गुरूप बना कर एक-एक लाग करजा दिलाने का लालच दिया और इसके एवज में हर एक से 2550 रुपे लिए और उन्हें उसकी रसीद दी 550 रुपे फाइल चार्ज और 2000 रुपे का बीमा करवाने की बात कही थी इस दोरान महिलाओ ने बताया कि उन्हें जीवन उमंग फाउंडेशन के कारिंदों ने 24 गंटे बाद करजी की राशी बैंक अकाउंट पे आने की बात कही गई जब राशी नहीं आई तो वो कमपनी के बेला रोड पर मगबरे के निकट बने ओफिस में गए लेकिन वहाँ दफ्तर में ताला लगा था और उन्हें महसूस हुआ कि उन्हें ठग लिया गया है ठाना सिटी रूपनगर के सचो सुनिल कुमार ने महिलाओ के शिकायद लेकर जाच करके जल कमपनी के कारिंदों को हिरासत में लेने का आश्वासन दिया है जड़ास हट लेडिस हैं जाने इन्हें को बंदे हैं फराड करके 25 पजार भी पर ले गए ने पर होनों ने शॉप बंद है ते आप फराड ने जड़ा मालका दिखान दा मालक भी बार जी जिप्ती जा रही है